नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है science class and GK YouTube channel पे। आज हम ट्वेल्थ क्लास Biology का चैप्टर नंबर फाइव का ही आज सेकंड पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था विसरण के बारे में कि विसरण क्या होता है और विसरण का जो महत्व है वो भी हमने पढ़ा था। इसके बाद में हमने पढ़ा था कि पारगम्य झिल्ली आपके चार प्रकार के होते हैं, ठीक है, अर्धपारगम्य, अपारगम्य, पारगम्य और एक आपके चयनात्मक झिल्ली, ठीक है, इनके बारे में पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा था एक परासरण के बारे में कि परासरण क्या होता है। तो परासरण के बारे में हमने ये पढ़ा था कि अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा जो विलायक के अणु या जल के अणु होते हैं वो क्या होते हैं, अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर, सॉरी कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर क्या करते हैं, गति करते हैं। कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं, वो कहलाता है आपका परासरण कहलाता है, ठीक है। फिर हमने परासरण के प्रकार पढ़े थे और परासरण होता है वो आपके दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। और ये भी हमने पढ़ा था, एक तो अंतः परासरण, एक बहि परासरण, ठीक है। आज हम इस फाइव नंबर चैप्टर का नेक्स्ट सेकंड पार्ट है और इस नेक्स्ट सेकंड पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं एक तो जीवद्रव्य कुंचन और एक जीवद्रव्य विकुंचन क्या होता है, इसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे जीवद्रव्य कुंचन और जीवद्रव्य विकुंचन क्या होता है। कुंचन तो मतलब क्या होता है, आपके सिकुड़ना, और विकुंचन मतलब क्या होता है, वापस फैलना, ठीक है। तो यहाँ पे पादप कोशिका के संदर्भ में ये यहाँ पे बताया गया है कि पादप कोशिका को अधिक समय तक अतिपरासरी विलयन। अब देखो अतिपरासरी विलयन मतलब क्या होता है कि एक हमारे पास ये विलयन है, मान लो एक फर्स्ट विलयन ये है, एक हमारे पास ये पादप कोशिका, एक तो ये विलयन है, एक ये क्या पादप कोशिका, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या अतिपरासरी विलयन मतलब ऐसा विलयन जिसकी सांद्रता कोशिका रस की सांद्रता से अधिक हो, मतलब जो विलयन है हमारे पास इसकी सांद्रता तो क्या होगी कम, और जो हमारे पास कोशिका है इस कोशिका की सांद्रता क्या होगी कम। विलयन की सांद्रता अधिक और कोशिका की सांद्रता क्या होगी कम, तो उस विलयन को क्या कहते हैं, अतिपरासरी विलयन कहते हैं। क्लियर है बात यहाँ पे। अब देखो इस जो विलयन है इस विलयन की सांद्रता अधिक, कोशिका की सांद्रता क्या आपके पास कम। अब क्या होगा यहाँ पे कि कोशिका को जब इस विलयन के संपर्क में लाएंगे तो क्या होगा यहाँ पे कि जो कोशिका वाला जो जल होगा वो किस में प्रवेश करेगा, इस विलयन में प्रवेश करेगा, क्योंकि विलयन की सांद्रता क्या है कम। और परासरण में हमने पढ़ा था कि जो विलायक के अणु या जल के अणु होते हैं वो अपनी कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं। तो यहाँ पे सांद्रता क्या है कम और यहाँ पे सांद्रता क्या है अधिक, तो ये विलायक या जल के अणु इसकी ओर गति करेंगे। अब देखो गति करेंगे तो इस कोशिका में से जो भी संपूर्ण जल होगा वो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, संपूर्ण जल इस विलयन में चला जाएगा, ठीक है। अब जल बाहर निकलेगा तो जो कोशिका है ये हमारे पास, ये कोशिका क्या होगी, सिकुड़ जाएगी।
आसान सी बात है इसमें कि नॉर्मल बात है कि क्या है कि कोशिका में से अगर पानी बाहर निकलता है तो कोशिका क्या हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी। इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, जीवद्रव्य कुंचन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जीवद्रव्य कुंचन, ठीक है। देखो आप इस प्रकार से समझो, हमारे पास ये एक विलयन है, फर्स्ट नंबर विलयन, और ये हमारे पास एक कोशिका है, ठीक है। इस विलयन की सांद्रता तो क्या आपके पास अधिक, ठीक है, और जो हमारे पास ये कोशिका है इस कोशिका की सांद्रता क्या है, कम। परासरण की परिभाषा याद होनी चाहिए। परासरण में क्या था, कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर जल के अणु या विलायक के अणु क्या करते हैं, गति। तो ये कोशिका में से जो भी जल होगा इस विलयन में आ जाएगा, दोनों को संपर्क में लाएंगे तो कोशिका से अधिक समय तक अब क्या करेंगे, इस विलयन में रखेंगे, अति परासरी विलयन में, तो सारा जल इस विलयन में चला जाएगा। कोशिका का जो भी जल होगा इस विलयन में आ जाएगा। तो कोशिका में से सारा का सारा जल क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। और लास्ट में कोशिका क्या हो जाएगी, एकदम स्फीत अवस्था में, मतलब आपके संकुचित हो जाएगी, ठीक है, पिचक जाएगी। और इसी को क्या बोलते हैं, जीवद्रव्य कुंचन बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं, जीवद्रव्य कुंचन बोलते हैं, ठीक है। ये इसकी क्या हो जाएगी, डेफिनेशंस। देखो अतिपरासरी विलयन में रखने पर जल कोशिका से बाहर निकलता है, जिससे कोशिका का जीवद्रव्य क्या होता है, वो सिकुड़ने लगता है, ठीक है। और अंततः संकुचित जीवद्रव्य कोशिका के बीच अथवा एक कोने में संघनित दिखाई देता है और कोशिका की यह अवस्था जीवद्रव्य कुंचित कहलाती है। और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, जीवद्रव्य कुंचन कहते हैं। क्लियर है बात यहाँ पे। अब देखो जीवद्रव्य कुंचन की प्रारंभिक अवस्था प्रारंभिक जीवद्रव्य कुंचन कहलाती है। यदि प्रारंभिक द्रव्य कुंचित कोशिका को जल, अब देखो जो संकुचित हुई है हमारे पास यहाँ पे जो कोशिका थी, ये कोशिका देखो यहाँ पे जो हमारे पास ये सिकुड़ी हुई जो कोशिका है, इस कोशिका को अब वापस क्या करेंगे हम, किसी अल्प परासरी विलयन जिसकी परासरण सांद्रता इस कोशिका से क्या हो, अधिक हो, ठीक है, मतलब कम हो इसमें, ठीक है। इसकी परासरण सांद्रता अभी क्या है, कम, किसके मुकाबले, इस कोशिका के मुकाबले। अगर इसमें इसको अधिक समय तक रखा जाए अल्प परासरी विलयन में, तो ये जल क्या करेगा, इस कोशिका में वापस प्रवेश करने लगेगा। और अधिक समय तक रखेंगे तो ये कोशिका में बहुत अधिक प्रवेश कर जाएगा और कोशिका का आकार क्या हो जाएगा, फूल जाएगा। इसे क्या कहते हैं, जीवद्रव्य विकुंचन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, जीवद्रव्य विकुंचन कहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि अल्प परासरी विलयन में रखा जाए तो जल अंतःपरासरण द्वारा कोशिका में प्रवेश करना प्रारंभ कर देता है तथा कुछ समय बाद जीवद्रव्य कोशिका में फैल जाता है और ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, जीवद्रव्य विकुंचन कहलाती है। क्लियर है बात यहाँ पे, ये समझ में आई होगी जीवद्रव्य कुंचन और जीवद्रव्य विकुंचन क्या होता है, ठीक है। अब देखो इसका जो उदाहरण है वो एक्सपेरिमेंट किया गया था, वो किया गया था आपके रोयो डिस्कलर नामक एक पादप की पत्ती होती है उस पर किया गया था, ठीक है। जीवद्रव्य कुंचन प्रक्रिया का प्रदर्शन रोयो डिस्कलर के पर्ण की निचली बैंगनी अधिचर्म, अधिचर्म मतलब जो एपिडर्मिस की बाहर वाली कोशिका होती है, ये मान लो आपके पास ये पत्ती होती है, इस पत्ती के जो निचली सतह है उसकी जो एपिडर्मिस सतह होती है, ठीक है, मतलब सबसे बाहर वाली सतह, उनकी कोशिकाओं की सहायता से किया गया था। इसकी पत्तियों की निचली अधिचर्म को पृथक कर दो टुकड़े कर लेते हैं। अधिचर्म को क्या करते हैं, अलग करते हैं और उसके क्या कर लेते हैं, दो टुकड़े कर लेते हैं, ठीक है। और इन कोशिकाओं में बैंगनी रंग फैला होता है। जो कोशिका होती है इसके अधिचर्म की, उसमें कौन सा रंग होता है, बैंगनी रंग फैला होता है, ठीक है। एक टुकड़े को जल में तथा दूसरे टुकड़े को किसमें रखते हैं, चीनी के घोल में रखते हैं। जो एपिडर्मिस की हमने जो दो सतह काटी है उन उसमें से जो दो टुकड़े किए हैं, एक टुकड़े को जल में रखते हैं एकदम शुद्ध जल में, और दूसरे टुकड़े को चीनी के घोल में रखा जाता है, ठीक है। कुछ समय बाद इन टुकड़ों को सूक्ष्मदर्शी में देखने पर वह टुकड़ा जो जल में डूबा होता है उसकी कोशिका कैसी दिखाई देती है, एकदम स्फीति दिखाई देती है, ठीक है। परंतु चीनी के घोल में डूबी हुई अधिचर्म के टुकड़े की कोशिका का बैंगनी रुख जो कोशिका द्रव्य होता है वो संकुचित होकर बीच में एकत्रित हो जाता है, ठीक है। स्फीति अवस्था मतलब नॉर्मल अवस्था में दिखाई देता है, लेकिन जो चीनी के अंदर डूबा हुआ जो टुकड़ा है इस कोशिका का वो कैसा हो जाता है, संकुचित हो जाता है। उसका जो जीवद्रव्य होता है वो कैसा हो जाता है, संकुचित हो जाता है, ठीक है। और इस क्रिया को क्या कहते हैं, जीवद्रव्य कुंचन कहते हैं। और जीवद्रव्य कुंचित अधिचर्म को पुनः कुछ समय जल में रखकर सूक्ष्मदर्शी में देखने पर जो संकुचित जो कोशिका है वो वापस कैसे हो जाती है, एकदम फूल जाती है, ठीक है। यहाँ पे ये एक्सपेरिमेंट किया गया था रोयो डिस्कलर पर। तो यहाँ पे जीवद्रव्य कुंचन और विकुंचन के बारे में हमने पढ़ा था और ये आपको समझ में भी आया होगा कि जीवद्रव्य कुंचन और विकुंचन क्या होता है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट यहाँ पे है आपके कि कोशिका में उत्पन्न विभिन्न प्रकार के दाब। देखो कोशिका में कौन कौन से दाब उत्पन्न होते हैं, पादप कोशिका में कौन कौन से दाब उत्पन्न होते हैं, उन दाबों को यहाँ पे समझाया गया। सबसे पहला दाब है यहाँ पे परासरण दाब। कौन सा दाब है, परासरण दाब, ऑस्मोटिक प्रेशर। शॉर्ट में इसको किससे प्रदर्शित करेंगे, ओ और पी से, ऑस्मोटिक प्रेशर। वह दाब जो शुद्ध जल मतलब जो विलायक के अणुओं को अर्धपारगम्य में जो झिल्ली होती है कि दूसरी ओर घोल में प्रवेश करने से क्या करता है, रोकता है। क्या करता है, घोल में प्रवेश करने से रोकने के लिए आवश्यक होता है। ये मान लो अर्धपारगम्य झिल्ली है, ये जल के अणु इधर, ये जल के अणु इधर जा रहे हैं, तो ये क्या करेगा, ऐसा दाब जो जल के अणुओं को इस घोल में जाने के लिए, इधर जाने के लिए क्या करता है, इनको रोकता है, वो दाब क्या कहलाता है, आपके परासरण दाब कहलाता है। देखो परासरण होता क्या है कि कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करना जल के अणुओं का, और परासरण दाब क्या हो जाएगा, वह दाब जो जल के अणुओं को अर्धपारगम्य झिल्ली से घोल में प्रवेश करने के लिए क्या करता है, उनको रोकता है, वो क्या कहलाएगा, आपके परासरण दाब कहलाएगा, ऑस्मोटिक प्रेशर कहलाएगा। और इससे शॉर्ट में किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ओपी से। तो ओपी प्रोपोर्शनल यहाँ पे ओपी प्रोपोर्शनल टू किसके, मतलब समानुपातिक किसके होता है, विलय, विलयन में विलय अणुओं की संख्या, ठीक है। सॉल्यूशन में जो विलय अणुओं की संख्या होती है इसके समानुपाती होता है। नेक्स्ट है आपके स्फीति दाब व भित्ति दाब। बहुत ही इजी है स्फीति दाब और भित्ति दाब। सबसे पहले देखो स्फीति दाब को इंग्लिश में कहते हैं turgor pressure, शॉर्ट में इसको क्या लिखते हैं, tp. और जो भित्ति दाब होता है, भित्ति को क्या बोलते हैं, वॉल, wall pressure, और इसे शॉर्ट में क्या लिखते हैं, wp से, ठीक है।
देखो, कोशिका को जल में रखने पर कोशिका रस के अधिक परासरण दाब के कारण जल के अणु कोशिका में प्रवेश करते हैं। इसके फलस्वरूप प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली कोशिका भित्ति को बाहर की तरफ धकेलती है। देखो, बहुत ही आसान भाषा में इसको समझाऊंगा क्या है यहाँ पे इसका मतलब कि जैसे कि हमारे पास ये एक कोशिका है, पादप कोशिका। पादप कोशिका ये तो हो गई कोशिका झिल्ली, और बाहर कौन सी होती है कोशिका भित्ति। ये तो हो गई आपके सेल वॉल, ये क्या हो गई सेल वॉल, और ये अंदर वाली क्या हो गई सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। ठीक है, कोशिका झिल्ली के द्वारा इस कोशिका भित्ति पर एक दाब लगाया जाता है और एक कोशिका भित्ति के द्वारा इस कोशिका झिल्ली पर एक दाब लगाया जाता है। ठीक है, तो कोशिका झिल्ली के द्वारा कोशिका भित्ति पर जो दाब लगाया जाता है, इसके इसको ऊपर जो दाब लगाया जाता है वो तो कहलाता है आपके tp, turgor pressure. और भित्ति दाब वापस क्या करेगी, इस पे दाब लगाएगी, वो कहलाएगा आपके wp, जिसे हम क्या कहते हैं भित्ति दाब कहते हैं यहाँ पे। ठीक है, wall pressure कहते हैं। हो गया उल्टा कि सीएम, सीएम मतलब सेल मेम्ब्रेन के द्वारा, सीडब्ल्यू, सीडब्ल्यू मतलब सेल वॉल पे जो दाब लगाया जाता है कोशिका भित्ति पे, कोशिका झिल्ली से कोशिका भित्ति पर जो दाब लगाया जाता है वो तो आपकी turgor pressure, और कोशिका भित्ति के द्वारा जो कोशिका झिल्ली पे दाब लगाया जाता है वो कौन सा कहलाता है आपके wp, मतलब wall pressure आपके या भित्ति दाब कहलाता है। क्लियर है बात यहाँ पे। अब देखो इसकी डेफिनेशन, कोशिका भित्ति पर डाले जाने वाले ऐसे अपकेंद्रीय दाब को क्या कहते हैं, स्फीति दाब, ये मैंने बता दिया tp. और कोशिका भित्ति स्फीति दाब के कारण तनाव में रहती है, वे विपरीत दिशा में, मतलब विपरीत दिशा मतलब बाहर से अंदर की ओर दाब लगाएगी। कौन लगाएगी यहाँ पे, कोशिका भित्ति। ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं आपके भित्ति दाब कहते हैं। क्लियर है बात यहाँ पे कि भित्ति दाब लगाती है बाहर से अंदर की ओर, और जो आपके स्फीति दाब होता है वो आपके अंदर से बाहर की ओर लगता है। क्लियर है बात यहाँ पे। अब देखो नेक्स्ट है यहाँ पे विसरण दाब न्यूनता। विसरण दाब न्यूनता में देखो आप यहाँ पे बहुत ईजी है यहाँ पे ये डेफिनेशंस कि शुद्ध जल या विलायक का विसरण दाब उच्चतम होगा। विसरण दाब, विसरण के बारे में हमने पढ़ चुका है कि विसरण क्या होता है कि आपके अधिक सांद्रता से, या फिर यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं कि जल की जहाँ पे अधिक मात्रा, अधिक मात्रा से जल का कम मात्रा की ओर गमन करना। ठीक है, तो अगर जल में विलेय मिलाया जाए तो बनने वाले विलयन का विसरण दाब शुद्ध जल की तुलना में क्या होगा, कम होगा। मतलब क्या है कि अगर जल में विलेय मिलाया जाए तो बनने वाला जो विलयन है उस विलयन का विसरण दाब शुद्ध जल की तुलना में क्या होगा, कम होगा। ठीक है, अब देखो विलेय जितना अधिक होगा विसरण दाब भी उसी के अनुसार उतना कम होगा। मतलब जो शुद्ध जल का विसरण दाब, यहाँ पे देखो तीन बातें लिखी हुई, कौन कौन सी बातें। सबसे पहली बात कि एकदम जो फिल्टर वाटर, जो आपके मिनरल वाटर होगा, शुद्ध जल, कौन सा जल होगा, शुद्ध जल, इस शुद्ध जल का जो विसरण दाब होगा वो सबसे अधिक होगा, अपनी अधिकतम सीमा पे होगा, ठीक है। जैसे ही इस शुद्ध जल में मान लो मैंने चीनी मिला दी, तो इस चीनी मिलाने से इसका जो विसरण दाब है, पहले मान लो इसका विसरण दाब सौ था, अब इसका विसरण दाब सत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा? सत्तर। अब मान लो मैंने और इसमें दो किलो और चीनी मिला दी, अब इसका विसरण दाब क्या हो जाएगा? पचास। और मान लो मैंने इसके अंदर आपकी पचास किलो और चीनी मिला दी या पाँच किलो चीनी मिला दी जल के अंदर, तो यहाँ पे इसका विसरण दाब क्या हो जाएगा? बीस। मतलब शुद्ध जल का विसरण दाब तो क्या होता है? अधिक। और इसमें जैसे जैसे हम विलेय मिलाते जाते हैं उसी के अनुसार इसका जो विसरण दाब होगा वो क्या होता जाएगा? आपके कम होता जाएगा, ठीक है। इस प्रकार शुद्ध विलायक की तुलना में विलयन के विसरण दाब में जितनी कमी होगी उसे क्या कहते हैं? विसरण दाब न्यूनता कहते हैं। क्लियर है बात यहाँ पे। यह कमी विलायक के विसरण दाब में होती है और यहाँ ये ध्यान रखना है कि विलायक से विलयन बनने में विसरण दाब में तो कमी होती है, विलायक से जब विलयन बनाते हैं तब तो विसरण दाब में कमी, लेकिन परासरण दाब में क्या होगी? यहाँ पे वृद्धि होगी। परासरण दाब में क्या होगी? वृद्धि। क्लियर है बात यहाँ पे, इसको यहाँ पे समझना। अब देखो, विसरण दाब न्यूनता विलयन की विलायक को अवशोषित करने की क्षमता का द्योतक है। इसके कारण इसे dpd मतलब diffusion pressure, जो आपकी विसरण दाब न्यूनता है, इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं शॉर्ट में? dpd से, ठीक है। Diffusion pressure डिक्रीज, डिक्रीज मतलब घटना, न्यूनता, ठीक है, को चूषण दाब भी कहते हैं और चूषण दाब को शॉर्ट में क्या लिखते हैं? एसपी। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले विसरण दाब है, हमने पढ़ा था किसी भी विलयन का, अभी हमने पीछे देखा था किसी भी विलयन का अगर उसका जो विसरण दाब है वो क्या है? कम, तो उसका जो परासरण दाब क्या होगा? अधिक। तो dpd है यहाँ पे, तो dpd बराबर यहाँ पे क्या किया गया है आपके ओपी, ओपी मतलब परासरण दाब और tp मतलब turgor pressure, और turgor pressure हमेशा क्या होता है? इस परासरण दाब से क्या होता है? कम होता है। तो जब dpd में से जब विसरण दाब हमें निकालना है तो क्या करेंगे हम, इस परासरण दाब में से आप tp निकाल देना, तब आपके क्या निकल जाएगा? dpd निकल जाएगा, मतलब विसरण दाब न्यूनता यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट बात यहाँ पे, नेक्स्ट यहाँ पे जो हमने अभी दाब पढ़े थे, एक तो आपके परासरणी दाब, भित्ति दाब, इसके अलावा हमने पढ़ा था आपके स्फीति दाब, इसके अलावा विसरण दाब न्यूनता, इनके बारे में एक संबंध बताए गए यहाँ पे, ठीक है। देखो tp बराबर ओपी कब होगा, बहुत बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ भी सकता है, हो भी सकता है कि डी tp बराबर ओ या dpd बराबर ओपी कब होगा, यहाँ पे ओपी होगा, ठीक है। कि सलत कोशिका, सलत मतलब एकदम नॉर्मल अवस्था में, ना तो वो पिचकी हुई अवस्था में ना वो फुली हुई अवस्था में, नॉर्मल अवस्था में, ठीक है। नॉर्मल अवस्था में क्या होता है, कोशिका में कोशिका भित्ति पर कोई दबाव नहीं पड़ता है, कोशिका भित्ति पर कोई दबाव नहीं पड़ेगा नॉर्मल अवस्था में। और ऐसी कोशिका का जो स्फीति दाब जो tp होगा, सॉरी यहाँ पे ये जीरो है, ठीक है, इस समय tp क्या होगा, जीरो।
ठीक है। तो इस समय कोशिका रस का परासरण दाब विसरण दाब न्यूनता के बराबर होगा। किस प्रकार? अभी देखो हमने ये पीछे क्या देखा था यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे क्या है, dpd बराबर dpd बराबर क्या है यहाँ पे, ओपी माइनस tp. अभी हमने क्या पढ़ा था आगे कि जब tp बराबर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो ओपी में से जीरो घटाएंगे तो पीछे क्या रहेगा, ओपी। तो dpd बराबर ओपी कब हो सकता है, जब ये आपके tp क्या हो, जीरो। और tp की जीरो कब होगा, जब कोशिका पर कोई दबाव नहीं लग रहा हो, ना तो स्फीति दाब लग रहा हो ना भित्ति दाब लग रहा हो, उस समय tp क्या हो जाएगा, जीरो। और उस अवस्था में जो विसरण दाब होगा वो किसके बराबर होगा, आपके परासरण दाब के बराबर होगा। किसके बराबर होगा यहाँ पे, परासरण दाब के बराबर होगा। क्लियर है बात यहाँ पे, ये समझ में आई होगी बात। अब देखो नेक्स्ट सेकेंड नंबर पॉइंट क्या है यहाँ पे कि स्फीति दाब, परासरण दाब तथा विसरण दाब न्यूनता में परस्पर संबंध एवं कोशिका के आयतन पर क्या करता है, इनका प्रभाव होता है। अब देखो अगर इस कोशिका को अल्प परासरी विलयन में रखा जाए तो जल के अणु कोशिका में क्या करते हैं, प्रवेश करते हैं। इससे क्या करते हैं, जो जल के अणु होते हैं वो क्या होते हैं, कोशिका में प्रवेश करते हैं, ठीक है। और जिसके कारण कोशिका का जो स्फीति दाब, जो turgor pressure होगा वो बढ़ेगा। नॉर्मल अवस्था में आपको पता ही है जल अंदर प्रवेश करेगा तो जो कोशिका झिल्ली होगी वो बाहर की ओर क्या कर, बाहर की ओर क्या लगाएगी, एक दाब लगाएगी, और उस दाब को क्या कहते हैं, स्फीति दाब। तो स्फीति दाब धीरे धीरे क्या होगा, उसमें बढ़ने लगेगा, ठीक है। अब देखो कोशिका में जल के प्रवेश से कोशिका रस की सांद्रता क्या होने लगती है, कम। अतः कोशिका रस का परासरण दाब भी क्या होने लगता है, कम। और स्फीति दाब के बढ़ने और परासरण दाब के कम होने से विसरण दाब न्यूनता भी क्या होने लगती है, आपके धीरे धीरे कम होने लगती है। और जब कोशिका पूर्णतः स्फीत हो जाती है तो परासरण दाब स्फीति दाब के बराबर हो जाता है और विसरण दाब न्यूनता क्या हो जाती है, आपके शून्य हो जाती है। जिसे यहाँ पे एकदम शॉर्ट फॉर्मूला के द्वारा समझाया गया है, आप इसको समझ सकते हो कि यहाँ पे dpd बराबर क्या हो जाए, जब जीरो हो जाए तो ओपी और tp दोनों क्या हो जाएंगे, यहाँ पे बराबर हो जाएंगे, ठीक है। कि इसकी जगह मैं अगर जीरो कर देता हूँ तो ये tp क्या हो जाएगा, इधर ट्रांसफर हो जाएगा, तो ये माइनस इधर आते ही क्या हो जाएगा, प्लस, तो ओपी बराबर क्या हो जाएगा, tp. कब होगा, जब dpd मतलब विसरण दाब न्यूनता क्या हो जाएगी आपकी, शून्य हो जाएगी। विसरण दाब न्यूनता क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी, ठीक है। समझ में आया होगा इतना। अब देखो नेक्स्ट बात यहाँ पे क्या लिखी हुई है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे जल विभव। देखो जल विभव के बारे में सबसे पहले जो बताने वाला वैज्ञानिक था या जो इसकी अवधारणा देने वाला वैज्ञानिक था वो था आपके आर के स्टलियर और एक था आपके एस ए टॉयलर ने प्रस्तुत की थी इस जल विभव के बारे में अवधारणा। अब देखो उष्मागतिकी के नियमों मतलब जो थर्मोडायनामिक्स के जो लॉज है, लॉज मतलब जो नियम है थर्मोडायनामिक्स के, ठीक है, उष्मागतिक जो नियम है के अनुसार किसी भी तंत्र के प्रत्येक घटक में कुछ मुक्त ऊर्जा होती है, ये तो आपको पता ही है, आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में, जो उसे कार्य करने की क्षमता देती है। अगर हमारे अंदर भी क्या होती है, ऊर्जा मुक्त होती है, हमें हमारे शरीर को क्या करती है, कार्य करने की शक्ति प्रदान करती है। तो परासरण में जल के अणु अर्धपारगम्य झिल्ली से अंदर व बाहर गति करते हैं। अब देखो अर्धपारगम्य झिल्ली से जल के अणु इधर भी जाते हैं और इधर भी आते हैं, तो इसके कारण क्या होगा, कुछ ना कुछ ऊर्जा मुक्त होती है। यदि कोशिका को जल में रखा जाए तो शुद्ध जल के अणु तथा तो कोशिका के विलयन में उपस्थित जल के अणुओं की मुक्त ऊर्जा के बीच क्या होगा, अंतर होगा, और उस अंतर को क्या कहते हैं, जल विभव कहते हैं। उस अंतर को क्या कहते हैं, जल विभव कहते हैं, ठीक है। इसे ग्रीक भाषा में जो जल विभव होता है उसे ग्रीक भाषा में साई से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसकी इकाई क्या होती है, आपकी बार होती है या वायुमंडल कह सकते हैं, ठीक है। बार या वायुमंडल मतलब एटमॉस्फेयर हो सकती है, ठीक है। अब देखो जल विभव के निरपेक्ष मान की गणना करना असंभव है, अतः हमेशा इसे क्या माना जाता है, शून्य माना जाता है। अगर जल में कोई विलेय मिलाया जाता है तो उसका जल विभव क्या होगा, कम होगा। ये आप केमिस्ट्री में भी पढ़ चुके होंगे कि किसी भी विलयन में कुछ विलेय मिला दे या विलायक में विलेय मिला दे तो उसके हमेशा जो भी मान होंगे वो क्या होंगे, उसके घटेंगे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट बात क्या है, अतः किसी विलयन का मुक्त ऊर्जा शुद्ध जल की अपेक्षा क्या होगी, कम। किसी विलयन का परासरणी दाब उसमें उपस्थित विलेय के अणुओं के कारण क्या होता है, जो उसमें उपस्थित परासरणी दाब है वो किसके कारण होता है, उसमें विलेय विलायक में उपस्थित विलेय के अणुओं के कारण होता है, ठीक है। और जैसे जल मिलाते हैं तो जो जल विभव होता है वो क्या होता है, कम, और हम कह सकते हैं कि जो परासरणी दाब होता है वो क्या होता है, जल विभव के कम होने का सूचक होता है, ठीक है। और उष्मा गति की शब्दावली में इसे क्या कहते हैं, परासरण विभव। जो जल विभव होता है उसे हम क्या कह सकते हैं, परासरण विभव, और इसे रिप्रेजेंट करते हैं साई एस से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, साई एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब देखो ये आपके सामने एक उदाहरण बताया गया है, यहाँ पे बहुत सरल है उदाहरण। देखो आप क्या है कि एक हमारे पास स्फीति कोशिका, एक सलद कोशिका। सलद, सलद कोशिका में अति परासरी विलयन में रखा जाता है तो हमेशा क्या होगा, इसमें से जल क्या होता है, बाहर निकलता है, और इसमें जल क्या करता है, हमेशा प्रवेश करता है अल्प परासरी विलयन में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक ये संबंध ध्यान रखना आप कि जल विभव, जल विभव मतलब साई डब्लू। अब देखो जल विभव इसके बाद साई एम मतलब मैट्रिक्स विभव, फिर है परासरण विभव, परासरण विभव मतलब साई एस, और wp मतलब हो जाएगा आपके दाब विभव। ये सारे क्या होते हैं, इस जल विभव के योग के बराबर होते हैं। अब एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछेगा आपको कि इसमें से कोई भी दो मान दे देंगे आपको, ठीक है। कौन से मान दे देंगे, कोई भी दो मान दे देंगे, मान लो ये दो मान दे देंगे और ये आपको मान पूछ सकते हैं। तो आपको ये फॉर्मूला यहाँ पे क्या करना है, याद रखना है, और कौन सा मान आपके धनात्मक होगा, कौन सा मान पॉजिटिव होगा, वो आपके यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट है हमारे अंतःशोषण। अंतःशोषण को देखो ऐसे समझना है कि अंतःशोषण होता क्या है कि बरसात के मौसम में आपने देखा होगा कि जो घर के दरवाजे होते हैं वो घर के दरवाजे नमी अवशोषण के कारण क्या हो जाते हैं, फूल जाते हैं, और वही क्या कहलाता है आपके अंतःशोषण कहलाता है। ठीक है, देखा होगा कि घर के दरवाजे क्या होते हैं, बरसात के मौसम में नमी अवशोषित करके क्या हो जाते हैं, फूल जाते हैं, और वही आपके क्या कहलाते हैं, अंतःशोषण कहलाता है। ठीक है, ये यहाँ पे अंतःशोषण की परिभाषा। और अंतःशोषण के देखो यहाँ पे महत्व क्या है कि अंकुरित बीजों द्वारा जल का अधिक अवशोषण मुख्यतः अंतःशोषण द्वारा किया जाता है, और इसी प्रकार अंकुरण के समय बीजों के स्फुटन में इस क्रिया का योगदान होता है अंतःशोषण का। कई पादपों में पुनर्जीवन की क्रिया इसमें जलप्रिय कोलाइडों की उपस्थिति के कारण होता है। ठीक है, और यहाँ पे आज आपका ये फाइव नंबर चैप्टर है वो यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है। ठीक है, नेक्स्ट डे हम आपके सिक्स नंबर चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अब कोई भी इसमें क्वेरी हो आपकी वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।